जहां जगा अच्छी ना हो, भेड़ बक्रियों की जगा हो, भेड़ बक्रियों के रहने की या उनके खाने की जगा हो, तो ऐसी जगा में जो है, वहां रखने की ज़रूरत क्या है, मरियम अपनी गोद में नहीं रख सकती है। पहले के समय में लोग क्या थे एक डलिया हुआ करती थी और उट डलिया में क्या करते हैं लोग रोटी बनाकर कपड़े में लपेट कर उसके अंदर रख देते प्रभी येश्यु मसी के मदुना में आप सबको जय मसी की प्रभु आप सबको बताई से आशिश दे आमेन हम बात कर रहे हैं प्रभी येश्यु मसी के जनम के विशे में और प्रभी येश्यु मसी के जनम की आप सबको हार्दिक बदहिया हों हम बात करेंगे आज चर्णी के विशे में जब हम चर्णी की बात करते हैं तो हमने देखा जब 55 डिसंबर आता है बतों के घरों में चर्णी बनी होती है। लगा के रखते हैं मगर क्या आपको पता है कि चर्णी का अर्थ क्या होता है अब आप कोगे जहां मैं तो पता है बहुत से लोग यह कहेंगे क्यों ने चर्णी का अर्थ हमें पता है क्योंकि चर्णी जो है उस जगा को कहते हैं जहां पर भेडबकरियां या गाए बैल जो है अपना चारा खाते हैं या भुजन खाते हैं और चारा खाते हैं जो जहां चारा डाला जाता है उनके खाने के लिए उसको नांद या चरनी कहा जाता है उस जगाव को चरनी कहते हैं अगर इतना हम जानते हैं, तो फिर हमारा चर्नी बनाना, या हमारा चर्नी के बारे में संदेश सुनना या बताना वो सब व्यार्थ होता है। क्योंकि चर्नी का अपना एक अलग अर्थ है। और इसलिए परमेश्वा का वचन जो है, शुरू से लेकर आखिर तक बहुत सी चीजों की बहविश्वानी करता आया है। और यशाया ने जो है बहविश्वानी करी है, मीका नभी ने बहविश्वानी करी है, यशया जो है साथ और उसके चौदमे पत में जो है वो भविश्वानी करता कि एक पारी गरवती होएगी और ये जो भविश्वानी है 749 बीसी से लेकर और 681 बीसी के बीच में की गई है और मीका नवी जो है वो भविश्वानी जो है वो करता है वो उसकी भविश्वानी जो है 733 BC से लेकर 721 BC के बीच में हुई है कि येश्व मसी जो है वो बैतलेम में पैदा होगा और यहुदा के गुत्र से होगा देखे कोई भी बाते बाईववे परमेश्वा के वचन की वेर्थ नहीं है और ये भविश्वानी जो है जब हम मती की इंचील को हम जब लूका की इंचील को पढ़ेंगे लूका और मती को खास सोर से जब हम पढ़ेंगे तो उसके अंदर ये जो यशया और मीका नवी के दो अरजार जो भविश्वानी की गयी है और जो 4000 साल पहले जो परमेश्व के भविश्वानी करी है येश्व मसी के पैदा होने से 4000 हजार पहले 4,000 BC में तो वो भविश्वानी जो है मती और लुका में पूरी होती हुई दिखाई देती है और हमने उस चीज को पड़ा है और 4,000 BC में जो है प्रवी येशु मसी जो है पैदा होता है और ये भविश्वानिया जो है वो पूरी परंतु खुश चीजे जो हैं जो हम एक रिती विवाच एक पैटिन जो है हमने बना रखा है और उसको हर साल करते चले आते हैं उसके बाद उससे हमारा कोई लेना देना नहीं होता जैसे मैंने चर्नी की बात करी है, हर साल हम चर्नी बनाते हैं, हर साल बहुत सी चीजे करते हैं, परंतु इसका जो अर्थ होता है, इसका जो मतलब होता है, वो क्या होता है, बहुत सी चीजे, जो हम रेगुलर करते हैं, हर साल करते रहते हैं, वो क्या चीजे हैं, लू का दो अ मसी का जो जनम हुआ है वो चर्णी में हुआ है सराय में यानि कहीं ऐसी जगा नहीं थी जो अच्छी जगा कलाई जाए जहां पर येश्व मसी पैदा हो सकता था पर अंतों यहां पर एक बात लिखी हुई है कि उसे कपड़े में लपेट कर चर्णी में रखा गया है लाजमी बात है कि बच्चा जब चोटा है और उसे कपड़े में लपेटा गया होगा और कपड़े में लपेट कर चर्णी में रखने की क्या जरूरत ही दे कि मा जो है के खाने की जगा हो तो ऐसी जगा में जो है वहां रखने की जरूरत क्या मरियम अपनी गोद में नहीं रख सकती थी मगर इस पैशली जो है उसको ये कहा गया कि कपड़े में लपेट कर उसे चर्णी में रखा गया अब आप कोगे इस पे इतना जोर क्यों दिया जा रहा है क्योंकि इस पे जोर इसलिए इतना दिया जा रहा है क्योंकि लू का दो अध्याय उसके बारमेपद में क्या लिखता हुआ है चलिए वो भी पढ़ देते हैं और इसका तुम्हारे लिए ये पता है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिपटा हुआ और चर्नी में पढ़ा हुआ अब वो क्या है? अब ध्यान देना कि जब जिब्रेल फरिष्टा जो है जब गड़डी जो थे रात के समय में उस समय वो अपने जुन की रखवाली कर रहे थे भेड़ बक्रियों की रखवाली कर रहे थे उनके बीच में सुर्दूत प्रगट हुआ और उन्हें ये संदेश दिया कि मैं तुम्हें बड़े आनंद का सुसमचार सुनाता हूँ कि तुम्हारे लिए एक उधार करता का जनम हुआ है अब वो उस उधार करता के बारे में बात करते हैं और बात करने के बात जो है सरदूत क्या कहता है आपने लुका दो के बारे में पत को अभी सुना मगर मैं फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ और इसका तुम्हारे लिए पता है कि तुम एक बालक को कपड़े में लिप्टा हुआ और चर्नी में पड़ा पाओगे और वहां मरियम में देखें जो भी बाते हो रही हैं वो सब परमेश्र की इच्छा के अनुसार और परमेश्र के जो है जो भी योजना है उसके अनुसार पूरी हो रही है मरियम ने उसे कपड़े में लपेटा और कपड़े में लपेट कर चानी में रख दिया और ये बात लूका ने जब मरियम से सुनी तो उसमें वो बात उसको वैसे ही लिखी कि उसको लपेट कर कपड़े में लपेट कर चर्नी में रखा गया क्योंकि सौर्दूतों ने जो है जो गड़डियों को एड्रस दिया जो पता दिया है कि तुम्हारे लिए जो पता है तुम सराय में जाओ, भेड़ बक्रियां जहां रहती हैं गाय बैल जहां रहते हैं बांदे जाते तुम वहां पर जाओ और वहां जाकर देखो कि एक बालक जो है कपड़े में लिप्टा हुआ मिलेगा और चर्नी में उसे तुम पड़ा हुआ या रखा हुआ पाओगे गड़री है खुशी खुशी गए उन्होंने देखा हाँ बात सही है चर्नी मतलब जो नांद है जो भेड़ बक्रियों के खाने का जो इस्थान होता है उसके अंदर ये शुमसी को जो है कपड़े में लपेट कर उसके अंदर रखा गया है अब उसके अंदर रखने का क्या है अब ध्यान दीजेगा मैं पहली से कहता आ रहा हूँ कि भेड़ बक्रिया या गाय बेल जो भी है उनके खाने के इस्थान को चर्नी कहते हैं या नांद भी कहते है अब हम लोग कौन है प्रभु येश्व मसी कहता है भेड़ो का द्वार मैं हूँ मेरी भेड जो है मेरी आवाज सुनती है जब आप यहन्ना की इंजिल दस अध्याय पड़ेंगे उसमें हमको भेड़े का है हम जो है प्रभु येश्व मसी की भेड़े है और जब हम भेड़े है तो इसका मतलब क्या है पुराने समय में जब हम जाएंगे देखेंगे पहले के समय में लोग क्या थे एक डलिया हुआ करती थी और उडलिया में क्या कहते हैं, लोग रोटी बना कर कपड़े में लपेट कर उसके अंदर रख दे दे, कपड़े, रोटी हमेशा कपड़े में लपेट कर रखी जाती थी, और उसके लिए बहुत से लोग अलग से एक कपड़ा, इससे बड़ा सा कपड़ा जो है, वो इस्थि उतरी और वो रोटी मैं हूँ जो जीवन देती है जो भतायत का जीवन देती है जो अनंत जीवन देती है जब येशुमसी जो है पकड़वाई जाने से पहले उसने अपने छेलों के साथ अंतिम भोजन करा और ये अखमेरी रोटी का जो प्रथम दिन था जब उसने भोजन किया तो वहां लिखा है कि उसने रोटी तोड़ी और तोड़ कर कहा येलो रोटी ये मेरी देह है मेरा शरीर है जो इसको खाता है वो अनंध चीवन जो है वो प्राप करता है तो इसका मतलब क्या है हम भेड़े हैं हमारा चारा जो है वो चर्नी में पड़ा हुआ है और वो येशुमसी के रूप में है यानि वो जीवन की रोटी वो हमारा चारा जो हमें है जो हमारे लिए जीवन है जो हमें जीवन देने आया और बहतायत का जीवन देने आया इसलिए ये बहुत फूर्ष के साथ इस्पत को जो है बड़ा ignore किया जाता है मगर समझा नहीं जाता है कि चरणी में होने का मطलब ہے कि हमारा चारा हमारी रोटी हम भेड़ है हम भेड़ों का चारा जो है वो आचिका यह प्रभी येशु मसी है जो चर्णी में रखा उसे हमें खाना है और उसे खाकर हमें क्या लेना है बहतायत का जीवन प्राप करना है जैसे बजन सहिता में देखा है कि परक कर देखो यहवा कितना भला है परक कर महा पर आया है चक कर देखो यहवा कितना भला है तो यहवा को जो है, टेस्ट कर के देखना है, जो परमेश्रका वचन बताता है, जैसे मैंने बताया कि मीका नवी, मीका नवी ने बहुश्वानी करी कि येशू मस्य जो है, वो बैतलें में पैदा होगा, और यहॉदा के गोतर से होगा, जब परकाशिद वाकी को आप पड़ेंगे वहाँ पर बिल्कुल साफ रिका है कि येशुमसी जो है वो राजाओं का रैजवा और प्रभू का प्रभू है तो यहदा के गोतर से पैदा होने का ये मतलब है और बहतलेम में पैदा होने का क्या मतलब है जो मिका नभी इस बात की भविश्वानी करता है बहतलेम में क्यों कहीं और जगा का भी वो नाम ले सकता था मगर बहतलेम का ही नाम क्यों लिया क्योंकि बहतलेम के अर्थ को समझना है क्योंकि बहतलेम का अर्थ है रोटी का घर हमारी रोटी के घर में जो है वो येशु मसी रखा गया, येशु मसी पैदा हुआ, वो रोटी जो है, वो बैतलम में पैदा होनी थी, क्योंकि रोटी के घर में ही रोटी आनी थी, और वो जो है, येशु मसी आया और ये अच्छे पैतिस में क्या है, जीवन की रोटी में हूँ, और वो आया, मेरे और प्रभुभोज में जो है इसलिए पॉलुस एक बड़ी बात कहता है कि कोई भी प्रभुभोज लेते समय कोई भी अनुरिती से ना ले क्योंकि यदि अनुचित रिती से गलत तरीके से गलत सोच विचारों के साथ लेंगे पशताप के साथ नहीं लेंगे तो अगर इस रोटी को गरन करते तो सुच यह हमारे लिए विनाश का कारण भी यह को कहता है तो मेरे प्यारे भायों चर्नी का जो है सही आर्थिया है इसलिए हमें चाहिए कि हम चर्नी के अर्थ को समझें चर्नी को सिर्फ घरों में सजाए ना चर्च में सजाए ना बलकि उस चर्नी में जो च खोलें और उसको ग्रहन करें, येशु मसी को ग्रहन करें अपने जीवन में, उस रोटी को अपनी जीवन में लें, जिससे जो आनंती जीवन उस रोटी से मिलता है, बहतायत का जीवन मिलता है, उसको प्राप्त करें, क्योंकि अगर इसको प्राप्त नहीं करेंगा, अपने हि हैं और तू हमारी रोटी है और हमारे अंदर है प्रभु आप सब को आशिज दें आमें